जो एग्जाम में दस क्वेश्चन आते हैं उसमें से छह तो इससे रहते ही हैं। इस बार क्या सैंपल पेपर बनाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भैया। My biggest answer will be not that much, ठीक है। तो एक वीडियो वो डेढ़ घंटे की होगी, अगर तुम उसको हाफ पार्ट में काट लोगे अकॉर्डिंग टू योर चैप्टर्स जो आ रहे हैं, या फिर फिजिक्स वाला अभी मैं नहीं सजेस्ट करूंगा बिकॉज सैंपल पेपर्स बना लेना। कितने बनाने होंगे ऐसा कुछ नहीं है भैया कि दो बना लेंगे तो जिंदगी बनेगी या फिर दस बनाएंगे तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो भाई एक प्रण लेके बैठ जाना कि जब तक होएगा नहीं तब तक रात में खाना खा के मैं सो नहीं रहा। हाय गाइस, मेरा नाम ऋतुराज और आप अभी देख रहे हो Cafe Pedia, और एज प्रॉमिस्ड मैं ये वीडियो में लेके आया हूं आप सभी लोगों के लिए 20 डेज की proper planning that how we are going to study for term 1। अगर हमने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है या फिर अगर हम अपना रिवीजन स्क्रैच लेवल से लेके एंड तक करना चाहते हैं। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसने कुछ भी नहीं पढ़ाई करी, अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसको अपनी रिवीजन भी करनी है, तो ये video is totally a planner of the next 20 days कि आप अगले 20 डेज के लिए कैसे पढ़ने वाले हो। इस वीडियो में हम लोग हर तरह की बेसिक डिटेल्स के बारे में बात करेंगे एंड ऑफ कोर्स इस वीडियो में हम लोग उन सभी बच्चों के लिए बात करेंगे जिन बच्चों की प्रिपरेशन अभी तक कुछ भी नहीं हुई है। तो वीडियो को पूरे ध्यान से एंड तक देखना, इसका एक भी पार्ट मत मिस करना, क्योंकि मैंने इस वीडियो को पहली बार बहुत ही ज्यादा प्लानिंग के साथ बनाई है। हालांकि दूसरी वीडियोस अगर मन से बोलता हूं तो वो स्क्रिप्टेड नहीं होती है, but this video is scripted मैं कहूंगा, क्योंकि मैंने इसके लिए प्रॉपर प्लानिंग करी है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। ना यार देखो, चीजों को ना स्टेप बाय स्टेप लेके जाना पड़ेगा। द फर्स्ट थिंग जो कि मैं अभी तुम लोगों को बताना चाहता हूं बिफोर मूविंग अहेड, अभी देखो क्या है कि अगर मान लो तुम लोगों को अपने Term 1 की पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं करी है, मान लो किसी ने नहीं करी हो, ठीक है, देयर आर मेनी पीपल। अब यहां पर दो तरीके रहेंगे। पहले class 10th वाले बच्चों के लिए मैं बताना चाहूंगा, if you are from class 10th all you need to do is कि अभी तुम्हें अपने सारे के सारे जो सब्जेक्ट है, जो चैप्टर्स हैं बेसिकली, उनको एक जगह पे लिखो। अब कुछ नहीं करना है, तुम अपना कोई सा भी एक कॉपी उठा सकते हो। हालांकि मेरे यहाँ पर कोई कॉपी नहीं रखा हुआ है जो कि मैं तुमको अच्छे से दिखा पाऊं, बट यस स्टिल तुम अपनी कोई सी भी एक कॉपी उठा सकते हो। उसके फर्स्ट पेज पे जितने भी चैप्टर्स है तुम्हारे, ठीक है, जितने भी चैप्टर्स, उन सभी चैप्टर्स का नाम लिखो। तुम किसी भी एक, दो या तीन कॉपी को अपने हिसाब से बिल्कुल Term 1 बेस्ड बना सकते हो, जिसमें कि तुम अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल स्क्रैच लेवल से करना। And on the other hand side अपने जो रिवीजन वाले बच्चे हैं वो भी ऐसे चेक कर लेंगे कि किन चैप्टर में उनकी अच्छी डिटेलिंग है, किन चैप्टर में उनको अच्छी आइडिया है, किन चैप्टर उनका कमजोर है, किसका कंसेप्ट उन्हें नहीं समझ में आया। ये 10th वाले बच्चों के लिए। Now for the 12th ones, अगर तुम 12th में हो तुम्हारे लिए चीजें हल्की डिफरेंट रहेंगी, क्योंकि ऑफकोर्स ये बात है कि अभी तुम लोग अपना सारा का सारा जो कॉन्सेंट्रेशन है वो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे नहीं डाल सकते हो, जो कि तुम लोग अगर कर रहे हो तो ये गलती है। फिलहाल पूरी तरह से फिजिक्स पे लग जाना या केमिस्ट्री पे लग जाने का कोई उपाय नहीं है। तुम्हारा Term 1 का एग्जामिनेशन कब कितने टाइम से आ रहा है ये तुमको देख के उसी हिसाब से प्लानिंग करनी पड़ेगी ना। वो प्लानिंग कैसे करनी है वो मैं अभी समझा दूंगा, उसके लिए तुम टेंशन मत लो। बट बिफोर डैट ये चीजें याद रखो कि जितने भी चैप्टर्स हैं उसका एक प्रॉपर रिकॉर्ड ले लो कि किस चैप्टर में कितना कर रखा है, कितना नहीं कर रखा है। अगर कुछ नहीं कर रखा है तब भी उसे लिखो, और अगर कर रखा है तो उसे अच्छे से वहां पर मेंशन करो कि कितना हो रखा है तुम्हारा, ठीक है। ये कर लेने के बाद हम लोग बढ़ेंगे in step 2। Now step 2 is all about studying, but studying में स्टडी कैसे करनी है एक्चुअली वो हम लोग अभी समझने वाले हैं।
अब term 1 को लेके सबसे पहली चीज है कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू नहीं रटने वाले हैं। अगर आप टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो और अगर आप ऐसा कर रहे हो कि आप 300-400 एमसीक्यूज उठा के उसको रट रहे हो एट दिस पॉइंट, प्लीज अभी छोड़ दो, कोई फायदा नहीं होगा एमसीक्यू रट के। हाँ कुछ मार्क्स बन जाएंगे बट वो लॉन्ग टर्म के लिए सही चीज नहीं है, इसलिए प्लीज अभी पूरी तरीके से एमसीक्यू रटना छोड़ दो। नाउ एमसीक्यू नहीं रटेंगे तो क्या करेंगे भैया, अभी हम लोग कंसेप्ट में जाएंगे। मुझे पता है ये बहुत ही बेवकूफी वाली बात है और ये बहुत ही रिस्की वाली बात है और हम लोग कोई माउंटेन ड्यू पी नहीं रहे हैं कि हम लोग अभी डर के आगे जीत सोचेंगे। फिलहाल फिर भी अगर मैं तुम लोगों को बता दूं कि अभी ये चीज थोड़ी रिस्की होगी कि हम लोग चैप्टर्स को डिटेल में पढ़े काफी ज्यादा, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है। बट इस टाइम की प्लानिंग ही अगली फेज है, जो स्टेप अगली है जिसमें मैं बात करूंगा उसकी, उसकी टेंशन मत लो। बट बिफोर that ये चीज दिमाग में डाल लो कि कोई भी हम लोगों को पर्टिकुलरली एमसीक्यू को नहीं रटना है, ठीक है, उसको उठा के साइड में फेंकिए। नाउ यार बिफोर मूविंग अहेड मैं तुम लोगों को एक बहुत ही अच्छी चीज के बारे में बताना चाहता हूं, जो कि है हमारी अनअकैडमी चैंपियनशिप लीग। ये जो है ये वापस आ चुकी है, जिसके थ्रू आप लोग बहुत ही अमेजिंग प्राइजेस जीत सकते हो। लाइक अगर मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बताऊं तो इसमें दो स्टेजेस होने वाले हैं। पहला होने वाला है ग्रुप स्टेज और दूसरा होने वाला है फाइनल स्टेज। जो ग्रुप स्टेज है यार वो आपका टेंथ, फोर्टीन्थ और ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को होगा और फाइनल स्टेज जो होगा वो आपका ट्वेंटी एट्थ नवंबर को होगा, ठीक है। इसमें आप लोगों को ग्रुप स्टेज वाले में 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और फाइनल में 75, और टाइम वही रहेगी आपकी ग्रुप स्टेज में 5 टू 6 पीएम एंड फाइनल्स में आपके 5 टू 8 पीएम। ये जो होगी ऑल इंडिया लेवल की टेस्ट होगी, यानी कि ऑल इंडिया से ये बच्चे दे रहे होंगे। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि इसमें आप लोग 5 करोड़ प्लस के प्राइजेस और साथ ही में स्कॉलरशिप भी जीत सकते हो, जिसमें कि आपके कैश प्राइजेस भी इंक्लूड हैं। अगर मैं आपको बता दूं यार तो rank 1 to 10 group stage पे आपको 20,000, 10,000 और 6,000 अकॉर्डिंग टू योर रैंक जो आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हो आपको प्राइज मिलने वाले हैं। और स्कॉलरशिप भी आपको दिख रही होगी कि इसमें आपको अगर 1 टू 10 रैंक में अगर आप आते हो तो आपको 100% स्कॉलरशिप मिल सकती है विथ 20,000 रुपीज कैश। और साथ ही में अगर आप फाइनल स्टेज में पहुंच जाते हो और फिर अगर आपका रैंक 1 आता है तो आपको 1 लाख रुपीज प्राइज और साथ में 100% स्कॉलरशिप भी मिलेगी, जो कि सारे प्राइज की डिटेलिंग आपको स्क्रीन पर दिख गई होगी, आप पॉज करके चेक कर सकते हो। मैं आपको एक चीज बता दूं यार कि इसमें एनरोल करने के लिए आपको बस एक छोटा सा कोड लगेगा जो कि है PEDIANS10, और इसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। डिस्क्रिप्शन खोलना, लिंक पे क्लिक करना, वहां से जाके एनरोल कर लेना और इस एग्जाम में जरूर बैठना यार, एक बहुत अच्छा मौका है to earn scholarship and cash prizes, जरूर चेकआउट करना। नाउ 20 डेज है और अगर 20 डेज को मैं तुम्हें बताऊं किस प्रकार से, तो आज जिस समय ये वीडियो डल रही है आज है आपकी डेट 9, यानी कि आज 9 तारीख हो रहा है, ठीक है, शूट मैं 8 को कर रहा हूं हालांकि, बट हाँ 9 तारीख हो रहा है जब आप ये वीडियो को देख रहे हो। और आपके पास अगर हम लोग 30 से एग्जाम अगर सोच के चल रहे हैं, जैसा कि हो नहीं रहा लेकिन फिर भी, तो हम लोग थोड़े से पहले से ऑफकोर्स एडवांस में हमें बनना ही पड़ेगा, रेडी होना ही पड़ेगा। नाउ इस बार क्या सैंपल पेपर बनाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भैया? My biggest answer will be not that much, ठीक है। हाँ, एक आइडिया हो जाएगा कि पेपर कैसा रहेगा। सैंपल पेपर से तुमको एक अगर सॉल्व कर लोगे तो ये हो जाएगा। हाँ, सैंपल पेपर किसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ी केस स्टडी की प्रैक्टिस के लिए, थोड़े अलग-अलग क्वेश्चंस दिख जाएंगे, थोड़े असर्शन रीजन के लिए। बाकी सारे एमसीक्यूज हैं तो वो जनरली वही क्वेश्चंस रहेंगे थ्योरी वाले, जिनको श्रिंक करके तुमको दे दिया रहेगा, बताना होगा कि कौन सा आंसर होगा, ठीक है। नाउ क्या हम लोग पूरी तरह से थ्योरी पे फोकस कर सकते हैं? My biggest answer is yes, but on the other end क्या हमें न्यूमेरिकल्स के लिए बहुत ज्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा? My answer is no. Numericals की इस बार संख्या काफी कम रहेगी। टेंथ वाले बच्चों की वैसे भी तीन से पांच नंबर की ही आती थी, इस बार और देखो कि कम ही हो सकती है, क्वेश्चन तीन क्वेश्चन मैक्सिमम आएंगे numericals related. But on the other hand हमारे ट्वेल्थ वाले बच्चे जो हैं उनके लिए ये चीज थोड़ी डिफिकल्ट पड़ सकती है, बिकॉज फिजिक्स में उनको न्यूमेरिकल्स दिखेंगे और वैसे ही न्यूमेरिकल्स दिखेंगे वो जैसे पहले प्रिटेंड कर सकते हैं, बट ऐसे ही रहेंगे जो उस पर्टिकुलर टाइम में बनाया जा सके, बिकॉज एज यू नो कि टाइम लिमिट 90 मिनट का ही है। नाउ द प्लानर, अगर हम लोग इस हिसाब से देखें तो हमारे पास अभी डेट्स है। अगर हम लोग नाइन से अगर अपनी प्रिपरेशन यानी कि आज ही से स्टार्ट कर रहे हैं तो ट्वेंटी एट तक में हमारे ट्वेंटी डेज कंप्लीट होंगे। क्या हम इस ट्वेंटी डेज में पूरे के पूरे ट्वेंटी डेज हमारे सिलेबस को दे रहे हैं? तो a big answer is no, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। यानी ट्वेंटी डेज में जो हमारा फिफ्टीन डेज है वो टोटली हमारे जाएगा प्रिपरेशन पे, पढ़ाई पे, और बाकी के पांच दिन हमारे प्रैक्टिस वाले मैंने अलग से दे रखे हैं। Now this doesn't look practical, मुझे पता है पंद्रह दिन में पूरे साल भर का syllabus is kind of difficult, half year का, समझ गया ना, तो वो चीज है। बट यहां पर एक चीज मैं तुम्हें बताता हूं, ऑन एन एवरेज अगर तुम लोग एक चीज जानना चाहो यार, अगर साल भर नहीं पढ़ा तो तुम्हें इतना तो दिमाग लगाना ही पड़ेगा कि on a single chapter you have to give maximum two days. यानी कि अगर आप लोग किसी भी एक पर्टिकुलर चैप्टर को अगर दो दिन देते हो तो इस हिसाब से फोर्टीन डेज के आसपास, या फिर अगर एक एडिशनल जो कि मैंने एज अ बैकअप दे रखा है तो फिफ्टीन डेज हमें लगेंगे पूरे के पूरे एक सब्जेक्ट के सारे सिलेबस को कंप्लीट करने में। टेंथ वाले बच्चों के लिए यही चीज थोड़ी सी कम लगेगी, वो किसी भी एक चैप्टर को एक दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दे सकता हूं, लाइफ प्रोसेस चैप्टर जिसको आप एक दिन में खत्म कर सकते हो। उसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो there are so many human eye वाली चैप्टर हो गई, आपको फिर इधर इलेक्ट्रिसिटी हो गई, ये सब कुछ कुछ ऐसे चैप्टर है जिसको आप एक दिन में खत्म कर सकते हो। इनफैक्ट केमिस्ट्री में भी आपके जो लगभग चैप्टर्स है like metal and non metals, acid bases and salt, chemical reaction and equation, these can be completed in a single day, ठीक है। तो आपके पास इनफ टाइम बचेगा। मैथ्स में आपको डिफिकल्ट होगी क्योंकि मैथ्स में आपके चैप्टर्स जो हैं वो थोड़े से लेंदी होंगे तो आपको बनाने में समय लगेगा। But on the other hand अगर ट्वेल्व वाले की बात करें तो उनके लिए दो दिन बहुत कम होगा, क्योंकि आप लोगों को एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है एक दिन में। ऐसा नहीं है भैया कि दो दिन में आपको सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पढ़ना है। You have at least three subject both for tenth and twelfth वाले बच्चे, और उन थ्री सब्जेक्ट को करने के लिए आपको तीन तीन टाइम स्लॉट लगाने पड़ेंगे। Now talking about the time slot, अगर मुझसे पूछना चाहोगे तो तीन टाइम स्लॉट जो आप लगा सकते हो वो सबसे पहला होना चाहिए। सबसे पहली बात यार, स्कूल कोचिंग से अभी प्लीज छूट जाओ, मेरी बात मानो। अभी अगर तुम्हारा कुछ भी नहीं पढ़ाई हुआ यार तो स्कूल कोचिंग से प्लीज छूटो और उसका टाइम को निकाल के यार इधर थोड़ा इन्वेस्ट करो, बिकॉज ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अभी तुम्हारा पूरा टाइम, ठीक है। नाउ।
The three time slot will be very simple, that will be 7 AM to 10 AM. The other one will be from 1 PM to 4 PM और उसके बाद वाला 7 PM to 10 PM. मैंने बीच में इनफ टाइम तुम्हें दिया है जिसको कि तुम अपने हिसाब से यूज कर सकते हो, या तो तुम उसको रिवीजन या फिर लेक्चर वीडियोस देखने में यूटिलाइज कर सकते हो, या फिर तुम क्या कर सकते हो कि उसी टाइम को अपने रेस्ट करने में, एनिमेज मूवीज देखने में, जो भी तुम्हारा मन करे वो कर सकते हो। हालांकि 20 दिन थोड़ा कंट्रोल कर लोगे तो उस टाइम का भी अच्छा यूज किया जा सकता है। Now how many subject we are going to touch each day? Now the answer will be very simple, all, all subjects. Three main subjects क्या होंगे? टेंथ वाले के लिए होंगे मैथ, साइंस, एसएसटी, और ट्वेल्थ वालों के लिए उनके थ्री मेन सब्जेक्ट, यानी पीसीएम है तो पीसीएम, अकाउंट्स वाले हो तो अकाउंट्स, इको, बीएसटी, और इस प्रकार से तुम लोग समझ गए कि तुम्हारे तीन मेन सब्जेक्ट कौन है। Now the biggest thing is that कि क्या हम लोगों को थ्योरी सब्जेक्ट और हमारे फिफ्थ सब्जेक्ट पे टारगेट करना है? तो यस, आपको अपने दिन का आधा आधा घंटा का दो टाइम स्लॉट जो कि आप 10 बजे के बाद दे सकते हो, आप अपने दोपहर वाले टाइम पे दे सकते हो या फिर शाम वाले टाइम पे, जब भी आपको लग रहा है कि ये टाइम मेरा पर्टिकुलरली बच रहा है उस टाइम पे आपको उस टाइम स्लॉट को देना है। यानी कि किसी भी सब्जेक्ट को, लाइक अगर आधा घंटा आपने इंग्लिश को दिया तो आधा घंटा आप अपने कंप्यूटर या फिर आपका कोई भी सब्जेक्ट जो है, हिंदी हो सकता है या फिर आईटी, बहुत सारी चीजें, तो उसमें से किसी एक को आप दे सकते हो। अब देखो एक चीज क्या है कि मेरे हिसाब से अगर तुम लोगों को ये चीज ना समझ आ रही हो तो we know there are different type of chapters. कुछ होते हैं जो डिफिकल्ट होते हैं, कुछ होते हैं जो ईजी होते हैं। नाउ 15 दिन में तुम्हें इसी हिसाब से देना पड़ेगा कि डिफिकल्ट चैप्टर और इजी चैप्टर दोनों आप कवर अप कर रहे हो। हो सकता है किसी चैप्टर पे ज्यादा टाइम देना पड़े, हो सकता है किसी चैप्टर पे कम टाइम देना पड़े, बट क्या लास्ट के 5 दिन सिर्फ सैंपल पेपर्स बना रहे होंगे? तो नहीं, नॉट एट ऑल। सबसे पहली चीज है कि एक चीज दिमाग में रखना कि उस चीज को ज्यादा प्रायोरिटाइज करना है, बोले तो उस चीज को ज्यादा प्रायोरिटी देनी है जिसका एग्जाम पहले है। लेट सपोज अगर तुम ट्वेल्थ, देखो इंग्लिश को नहीं मैं रख रहा हूं, ठीक है, इंग्लिश आप लोग कर सकते हो, 10 दिन में भी आराम से कर सकते हो, थ्योरी है, बाकी राइटिंग और ग्रामर सेक्शन इस बार कुछ ज्यादा टफ नहीं है जो कि तुम कर पाओगे। But on the other hand अगर मैं ऐसे बताऊं कि अगर तुम लोगों को उसके अलावा जो भी मेन सब्जेक्ट्स है तुम्हारे जो कि पहले आ रहे हैं उस पर पहले मेन ऑफकोर्स तुम्हें फोकस रखना पड़ेगा, और बाद वाले सब्जेक्ट के लिए यू कैन बी लिटिल, कह सकता हूं थोड़े से इजी हो सकते हो, क्योंकि तुम उसके लिए तुम्हारे पास बीच में 2-3 दिन का भी जो गैप है वो तुम्हारी हेल्प करेगा टू प्रिपेयर, और फिर कह सकता हूं टू प्रैक्टिस और सैंपल पेपर्स उस गैप में सॉल्व हो सकते हैं। लेकिन थ्योरी की तो तुम्हारी प्रायोरिटी होनी चाहिए, तुम्हारा थ्योरी टोटली कवर अप होना चाहिए टिल 28, और यही तुम्हारा टारगेट होना चाहिए। नाउ थ्योरी कैसे कंप्लीट करेंगे इस पे बात करते हैं। अगर तुम्हें अपनी थ्योरी कंप्लीट करनी है, अगर तुम class 10th में हो, तुम्हें सारे के सारे लेक्चर्स मैंने दे रखे हैं। जैसे मैंने साइंस का एक बना रखा है कि complete whole science in one video, जिसमें कि तुमको आधा ही देखना पड़ेगा। मैं एक प्लेलिस्ट का लिंक डालूंगा नीचे जिसमें मैंने तुम्हारे सारे सब्जेक्ट के पूरे बुक को एक वीडियो में कंप्लीट करा है। तो एक वीडियो वो 1.5 घंटे की होगी, अगर तुम उसको हाफ पार्ट में काट लोगे अकॉर्डिंग टू योर चैप्टर्स जो आ रहे हैं, तो अप्रॉक्स अप्रॉक्स 45 टू 50 मिनट्स तुमको पड़ेगा एक सब्जेक्ट को पूरी तरीके से रिवाइज या कंप्लीट करने में। डिटेल्ड ही पढ़ा रखा है। तो टेंथ के लिए सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स ऑलरेडी बना रखी है मैंने।
कोई सी भी हो यार, IT, CS सब बना रखा है, ठीक है, कोई नहीं छोड़ा, हिंदी, इंग्लिश और मोस्ट पॉपुलर वीडियोस मेरे वही है यूट्यूब पे, तुम ऐसा समझो। ऑन दी अदर एंड अगर ट्वेल्व वाले हो, मैं तुम्हें बता सकता हूं फिजिक्स के लिए बाबा गैंग या फिर फिजिक्स वाला अभी मैं नहीं सजेस्ट करूंगा बिकॉज वीडियो के लेंथ काफी लंबे होते हैं और तुम्हारे पास इतना इनफ टाइम नहीं है। वन शॉट वीडियोस देखो, ट्वेल्थ वालों अगर हो तो वन शॉट वीडियोस देखो, ऐसी वीडियोस देखो जो टोटली एनसीईआरटी बेस्ड है। स्पेशली अगर केमिस्ट्री के लिए मेरे से पूछोगे, एक परफेक्ट चैनल बताता हूं, कीप एजुकेटिंग योरसेल्फ, जिसमें कि एनसीईआरटी बेस्ड वो पढ़ाते हैं बिल्कुल, तो वो तुम देखना। उसके अलावा जो भी तुमको लगा मैग्नेट ब्रेन्स हो गए और भी बहुत सारे ऐसे चैनल है जो तुमको लगता है कि एनसीईआरटी बेस्ड पढ़ा रहे हैं, उनको देखो, क्योंकि अधिकतर जितने भी हैं यार वो जेई नीट लेवल वाले पढ़ा रहे होते हैं। तो जेई नीट वाला लेवल ऑफ कोर्स थोड़ा तो ऊपर है ही बोर्ड से कहीं ना कहीं, हाँ चीजें रेलेवेंट है, सेम है, बट फिर भी थोड़ा सा there is a quite gap in the length. बस ये चीज दिमाग में रखना है कि मुझे उतना ही पढ़ना है जितना मेरे को आ रहा है। नाउ लेक्चर्स देखने के बाद क्या करना है, एक सिंपल सी चीज करनी है, अपना बुक उठाना है और उस बुक को तुमको पढ़ना शुरू करना है। अब उसमें कोई एक पैराग्राफ में तुमको कोई एक पर्टिकुलर वर्ड लगता है जो लगता है कि आ सकता है, तो उसको अंडरलाइन कर लेने का कि बाद में जब नोट्स बनाओ या फिर कुछ भी तो उसको तुम दोबारा देख सको। सबसे पहली चीज है, क्या भैया अभी नोट्स बनाना जरूरी है? मेरी बात मानो, नोट्स बनाना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, but yes there should be a two page या थ्री पेज नोट्स तुमको बनाने रहेंगे। अगर तुम्हें लेंदी नोट्स चाहिए, डिटेल्ड नोट्स चाहिए, तुम किसी भी क्लास में हो यार, तुम बस अपने सब्जेक्ट में लिखना, बगल में नोट्स या फिर मटेरियल्स लिख के Cafe Pedia लिख देना। स्पेशली ट्वेल्थ में हो यार, हर एक स्ट्रीम की नोट्स मैंने डाल रखी है, डाउनलोड करके उसको ही देख लेना अगर डिटेल्ड वाले चाहिए तो। तुम्हें अपने से क्या बनाना होगा तो that will be very short notes, like one page two page वाले नोट्स, जिसमें कि तुम एक एक वर्ड करके उसकी डिटेलिंग एक एक लाइन में लिख रहे हो, जिससे कि तुम्हारा enough MCQ at least solve हो जाए, ठीक है। अगर तुम वो चीज कर सकते हो देन वो तो सोने पे सुहागा है भाई। बट अगर इन केस अगर तुम वो चीज नहीं कर पा रहे हो या फिर वन वो वन पेज वाले नहीं बना पा रहे हो, तो एक ही चीज कर सकते हो कि अपनी अंडरलाइन वाले को तुमको बार बार देखना पड़ेगा बुक खोल के, और वो तुम्हारे लिए थोड़ा डिफिकल्ट पड़ेगा। इसलिए कभी भी कोई भी लेक्चर या यूट्यूब पे कोई भी लेक्चर्स देख रहे होगे ना चैप्टर पढ़ने के लिए बेसिकली, तो उसको नोट करते जाने का कि हाँ क्या लिख रहे हैं, तो ऐसे लिख लिया, ठीक है। That will be very simple and easy for you to catch up all the things. Now practice वाले में मेरे से पूछोगे यार तो सैंपल पेपर्स बना लेना, कितने बनाने होंगे ऐसा कुछ नहीं है भैया कि दो बना लेंगे तो जिंदगी बनेगी या फिर दस बनाएंगे तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। It's all about sample paper is for practice, वो तुम्हारे गेस पेपर्स नहीं है। जैसे देखो ये गेस पेपर्स होते हैं, ठीक है, ये जो तुम देख रहे हो this is a guess paper जो कि मेरे कॉलेज का है यार, तो ये तुम्हारे दिमाग में लगेगा, ठीक है। So this is a guess paper. Guess paper में क्या होता है कि इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं ये क्वेश्चन जनरली एग्जाम में आते हैं, और ये मैं सच बता रहा हूं, जो एग्जाम में दस क्वेश्चन आते हैं उसमें से छह तो इससे रहते ही हैं। बट ये यूनिवर्सिटी लेवल का होता है और ये वही लोग बना रहे होते हैं जो यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन बनाते हैं, तो तुम इससे इतना दिमाग लगा लो। बट ये चीज टेंथ ट्वेल्थ में नहीं होती है, there is nothing called as guess paper. तो एक चीज दिमाग में रखो कि sample paper is not a guess paper, sample paper is only for practice, और वो तुम्हारा प्रैक्टिस में ही काम आएगा। तो तुम चाहे दो बना के प्रैक्टिस कर लो या फिर पांच बना के प्रैक्टिस कर लो, इज ऑल अबाउट कि तुम्हें एक पैटर्न समझ में आ गया, तुम्हें अपनी टाइम लिमिट समझ में आ गई, और तुम अचानक मतलब ये पता कर सकते हो कि एग्जाम का माहौल कैसा रहेगा, ठीक है। हाँ, तुम्हें ऑफकोर्स सब्जेक्टिव एग्जाम्स देने की ज्यादा आदत होगी, तो अगर एमसीक्यू तुमने नहीं दिया है तो तुम्हें एमसीक्यू की भी आदत लगनी चाहिए। तुम कम्युनिटी पोस्ट में जाके चेक कर सकते हो कि तुम्हारा ओएमआर शीट्स कैसा आएगा। मेरे चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में जाना, डाल रखा है मैंने वहां पर, ठीक है। तो इसको स्क्रीनशॉट कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी तुमको लगे कि हाँ इस हिसाब से मेरे लिए यूजफुल होगा, ठीक है। This is all for the video. अगर नहीं करा है तो जैसे जैसे टिप्स दिए हैं, जैसे जैसे बोला है, बिल्कुल उस तरीके से लग जाओ। अगले 20 दिन टोटली, हाँ 20 दिन का प्लानर कैसे बनाना होगा, तो सिंपली अपने पूरे एक पेज ले लेने का और उस पेज में पूरे 20 दिन को बांट दो, तीनों टाइम स्लॉट को लिख दो वहां पर, ऐसे करके पेज बनाओ, ठीक है। तीनों टाइम स्लॉट को वहां पर लिख दो और लिख दो कि किस दिन कौन कौन सा चैप्टर कवर अप करना है, सब फिल करो आराम से बैठ के आधे घंटे चिल मार के फिल करो। जैसे जैसे वो टाइम स्लॉट होते जाए देखते जाओ, दीवार पे चिपका लो, देख लो कि हाँ ये पर्टिकुलर टाइम स्लॉट है अभी, तो ये वाला चीज कवर अप करना है, तो वो लेके बैठो। इससे क्या होगा, एक प्रॉपर आइडिया रहेगी कि हाँ इस समय ये पढ़ना है, इस समय ये पढ़ना है, पूरा ऐसे करके बनाना है। कैसे बनाना है, उसमें लेफ्ट साइड मार्जिन में पूरा डेट्स डाल देना और ऊपर में ऐसे कॉलम बना देना टाइम्स के, और लिखते जाना कि इस टाइम स्लॉट पे ये चीज करना है, इस टाइम स्लॉट पे ये चीज करना है। हाँ एक चीज याद रखना कि नहीं कवर अप होए अगर तुम्हारे पूरे दिन में लगे कि इतनी चीजें लिखी थी नहीं हुआ है मेरे से, तो भाई एक प्रण लेके बैठ जाना कि जब तक होएगा नहीं तब तक रात में खाना खा के मैं सो नहीं रहा। लग जाओ यार। देखो ये 20 दिन जो होंगे यही डिसाइड करेंगे कि तुम्हारा क्या आएगा। हो सकता है कि अगर तुम अभी 20 दिन में मेहनत कर दो तो तुम्हारी रिजल्ट काफी अच्छी हो जाए, और ऑफकोर्स ये बात है अगर तुम मेहनत नहीं करोगे तो कुछ होगा ही नहीं, क्योंकि देखो even 0.15 is better than 0, 0 से थोड़ा सा ज्यादा होगा तो इज्जत बचाने लायक होगा, ठीक है। 0 is very big deal यार, फेल होना एक बहुत बड़ी चीज होती है और तुम लोग के दिमाग में चल रहा होगा कि तुम फेल हो जाओगे, बट तुम्हें ये चीज नहीं सोचनी है, ठीक है। अगर पास होना है तो लगना पड़ेगा, और जो पूरे साल भर पढ़ाई नहीं करी उसको एक जगह से श्रिंक करके डालना पड़ेगा, और यही तुम्हारी जिम्मेवारी है, ठीक है। इसलिए लग जाओ, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलता हूं तुमसे अगली वीडियो में। अगली वीडियो काफी तगड़ी आएगी, देखना जरूर, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। चलो bye bye, take care and peace.